अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है आप सब लोगों के, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं सना और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel SANA'S COOKING PASSION। अच्छा जनाब, आज मैं बना रही हूँ देगची के टिक्के। देगची के टिक्के में मैंने थोड़ी सी हड्डियाँ डाली हैं जो कि बिल्कुल स्ट्रेट हड्डियाँ होती हैं ना चाप की, वो थोड़ा सा जायके के लिए, मज़ीद जायका इन्हांस करने के लिए, ठीक है। तो इसके अंदर अब जल्दी से देख लेते हैं हम फटाफट से कि मसाले क्या क्या जा रहे हैं। तो इसके अंदर जो है वो ये देख लें, मैंने प्लेट में मसाले निकाल के रखे हैं। इसमें अदरक लहसुन जाएगा दो टेबल स्पून, ज़ीरा जाएगा इसके अंदर, और ज़ीरा जाएगा वन टीस्पून। उसके बाद ये कच्चे पपीते की दो क्यूब्स हैं, यानी दो टेबल स्पून। एक टेबल स्पून इसमें हरी मिर्च जारी है, इसमें सॉल्ट थोड़ा कम डालेंगे हम। और प्याज जा रही है एक मुट्ठी, मैंने समझे ब्राउन प्याज ली है। इसके अलावा इसके अंदर जाएगा मेरा पुलाव का मसाला और इसके अंदर जाएगी लाल मिर्च और हल्दी, वो आपके हस्ब ज़ायका है। आप मैंने वन टी टी स्पून लाल मिर्च ली है, हाफ़ टी स्पून हल्दी ली है, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया है, फाइव टेबल स्पून के करीब मैंने डाल दी गोश्त में। ये गोश्त हमारा था आधा किलो से थोड़ा सा ऊपर, इसमें मैंने फाइव टेबल स्पून के करीब डाली है दही, और दही डाल के मैंने ये सारे मसाले इसमें डाल दिए हैं। और इसके अंदर मैंने डाली है क्रीम, इससे बहुत अच्छा क्रीमी सा टेक्सचर आता है, ठीक है। क्रीम मैंने समझे दो टेबल स्पून के करीब क्रीम डाल के। अच्छा, अब जो इसके अंदर जाएगा वो है बिहारी कबाब मसाला, और बिहारी कबाब मसाला मैंने तीन टीस्पून डाला है, और चिकन टिक्का का मसाला मैंने इसमें दो टीस्पून डाला है, ठीक है। आप चाहें तो अपने हिसाब से इसमें मसाला कम भी कर सकते हैं। आप दो टीस्पून बिहारी मसाला डाल सकते हैं, वन टीस्पून चिकन टिक्का मसाला डाल सकते हैं, इसको थोड़ा सा हल्का भी कर सकते हैं, ठीक है। इन दोनों मसालों में नमक अच्छी मिकदार में होता है, तो इसलिए नमक को थोड़ा क्वांटिटी कम ही रखिएगा। उसके बाद मैंने इसको अच्छे से कर लिया है मिक्स, और मिक्स करके इसको मैरिनेट करके अबाउट टू घंटे के लिए हम इसको छोड़ देंगे। दो घंटे छोड़ने के बाद भी मैंने जो है वो इसको कुकर के अंदर बनाया था, ठीक है। ये सारा जो मसाला लेफ्ट ओवर था वो भी मैंने डाल दिया, और इसके बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। देखिए बेस्ट वे तो यही होता है कि मैं तो स्पून से मिक्स कर रही हूँ क्योंकि मैं वीडियो बना रही हूँ, और मुझे इसमें दही थोड़ी कम लग रही थी तो मैंने बाकी की जो बची थी वो भी डाल दी थी। तो समझें इसके अंदर मैंने दो टेबल स्पून के करीब मज़ीद दही डाल दी थी, ठीक है। और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। लेकिन बेस्ट वे इसका ये है कि आप हाथ से मिक्स करें। अच्छा, मुझे हाथ से इतना अच्छा मिक्स करना नहीं आता, तो मैं तो फिर इमरान को दे देती हूँ मसाला डाल के, और इमरान उसको बहुत अच्छी तरीके से हाथ धो के और मिक्स कर देते हैं। लेकिन मैंने इसको स्पून से ही मिक्स किया और उसके बाद इसको मैरिनेट करके रख दिया।
अच्छा, अब अब वैसे आप जब मैंने तो शायद आधे घंटे के लिए मैरिनेट किया था, लेकिन जब आप दो घंटे इसको मैरिनेट करेंगे तो उसके ऊपर थोड़ा सा पानी, गोश्त जो है वो दही अपना पानी छोड़ देती है, तो वो थोड़ा सा और मज़ीद उसको आप हिला लीजिएगा। इसके बाद कुकर में मैंने ऑयल डाला और ऑयल डाल के मैंने अपना ऑयल जब अच्छी तरह गर्म हो गया ना, तो मैंने ये गोश्त उसके अंदर डाल दिया। अच्छा, एक साथ मैंने इसलिए नहीं डाला कि पिछले दिनों ही मेरी उंगलियां जो है ना बहुत ख़राब जली हैं, <laughs> सारा छींटा तेल का गर्म मेरे हाथ पे आ जाता है, तो इसलिए मैं इसको इतनी एहतियात से डाल रही हूँ, और आप भी इस तरीके से डाल सकते हैं, ये आपके लिए भी टिप है।
ठीक है, तो उसके बाद जब ये अच्छी तरीके से कड़कड़ाने लगा ना, तो फिर हमने इसके अंदर क्या डाला, हमने इसके अंदर डाला पानी और अपना कुकर को हमने कर दिया बंद। ठीक है, देखें मैंने इसके अंदर डाला है तकरीबन एक गिलास फुल, डेढ़ गिलास पानी आपका होगा। मेरा गिलास थोड़ा सा बड़ा है तो आप अपना समझ लें डेढ़ गिलास के करीब पानी जो है वो उसके अंदर चला गया। इसके बाद जी कुकर बंद कर दिया। कुकर में से सीटी जो है वो हमने इसको बजने दी। तकरीबन आधे घंटे से ज़्यादा ये मेरा अच्छी उस पर पका है, क्योंकि हमारे पास आँच चली जाती है साढ़े नौ बजे रात में, तो इसलिए मैंने कुकर में बना लिया था। उसके बाद भी ये देखें, जब ये कुकर मैंने खोला तो हमारी आँच जा चुकी थी। उसके बाद फिर मैंने इसको इस तरीके से गैस के सिलेंडर के ऊपर रख के और इसका पानी ड्राई किया। गोश्त बहुत अच्छी तरीके से गल चुका था। थोड़ा सा मसाला मैंने इसके अंदर छोड़ा है, आप इसको बिल्कुल ड्राई भी कर सकते हैं। उसके बाद इसके अंदर हमने दी है कोयले की मज़ेदार सी धुनी, और धुनी देने के बाद मैंने इसका प्लेटर तैयार किया है जिसमें मैं इसको सर्व करने वाली हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो do subscribe my channel and share it with your friends. तो मैंने इसको जो सर्व करने का सोचा कि इसको किस तरीके से सर्व किया जाए, तो मैंने थोड़े से आलू फ्राई किए चिप्स की तरह, बिल्कुल कटर पे जो हम बारीक वाले कटर पे काट लेते हैं, और उस पर मैंने करके और इसको फ्राई कर लिया चिप्स की तरह। अब जो है वो मैंने प्लेटर थोड़ा सा सजाया अपना, और उसके बाद फिर मैं इसको सर्व कर रही हूँ। इसके अंदर मैंने बाहर से पराठे मंगा लिए थे क्योंकि हमारी आँच चली गई थी, वरना मैं इसके साथ बनाती हूँ छोटी छोटी पूरियाँ, और पूरियों की रेसिपी भी आ, मेरे चैनल पे है और मैं वो अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। ठीक है, इस तरीके से देखें आप इनको आलूओं के साथ भी सर्व कर सकते हैं। जब किसी दावत में आप सर्व करें तो बहुत अच्छी तरह से बड़े प्यार से सर्व करें तो खाने की ज़रा लुक भी अच्छी आती है और मज़ा आता है खाने वाले को कि हाँ जी कोई मेहनत से चीज़ बनाई गई है। ठीक है, तो पराठों के साथ और प्याज तो ज़रूरी है खाने के साथ, और इस तरह के देसी खानों में तो प्याज बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो आपको अगर पसंद आ रहा हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और देखिएगा कि किस तरीके की बनती है। ये देखें बहुत मज़ेदार लग रहा था ये सारा कुछ, और चटनी भी मैंने बनाई थी। हाँ, और चटनी की रेसिपी भी मेरे चैनल पर मौजूद है, अगर आप चाहें तो वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल सकती हूँ। Thank you for watching, thank you, अल्लाह हाफ़िज़।